जहाँ पे टेक्निकल एनालिसिस की अपनी इंपॉर्टेंस है, वहीं पे ही अगर आप फंडामेंटल एनालिसिस सही से नहीं करते तो आप एक बहुत बड़ा लॉस कर सकते हैं ट्रेडिंग में। चाहे आप क्रिप्टो की ट्रेडिंग करते हो, आप स्टॉक्स की ट्रेडिंग करते हो या आप फॉरेक्स करते हो, फंडामेंटल्स का जानना आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि फंडामेंटल्स हमेशा टेक्निकल पे भारी होते हैं। आपने देखा होगा कि जब आप टेक्निकल एनालिसिस करते हैं और कोई न्यूज़ निकल के आ जाती है तो आपका सपोर्ट एरिया, रेजिस्टेंस एरिया किसी काम का नहीं होता, और उसका पर्टिकुलर रीज़न यही है कि जो फंडामेंटल्स हैं वो हावी हो जाते हैं टेक्निकल एनालिसिस पे, यानी जो आपका टेक्निकल एनालिसिस है वो काम सही से नहीं करता जब कोई फंडामेंटल इवेंट आ जाए। अब मार्केट्स को बहुत से फंडामेंटल्स इफेक्ट करते हैं, लेकिन आज की क्लास में हम सिर्फ interest rate को इन डेप्थ डिस्कस करेंगे। सबसे पहले तो आप ये समझ लें कि interest rate होता क्या है। तो सिंपली एक लेंडर जो कि अपनी मनी लेंड करता है किसी बोरोअर को और उससे fixed amount of money charge करता है एक फिक्स्ड पीरियड के बाद। यानी अगर मैं आपको सिंपल टर्म्स में एक्सप्लेन करूं तो लेट सपोज आपके पास वन हंड्रेड डॉलर है और आप वो किसी पर्सन एक्स को दे देते हैं और आप उस पर्सन एक्स से ये डिमांड करते हैं कि वो वन मंथ के बाद आपको फिक्स्ड फाइव परसेंट रिटर्न देगा। अब इस पर्टिकुलर सिनेरियो में आप लेंडर हैं जिसने वन हंड्रेड डॉलर लेंड किए हैं और पर्सन एक्स एक बोरोअर है जिसने वो वन हंड्रेड डॉलर बोरो किया है। अब वो आपको five percent of one hundred dollars जो कि फाइव डॉलर बनता है हर मंथ पे करेगा और इसी फाइव परसेंट को हम interest rate कहेंगे। इस्लाम और काफ़ी और रिलीजन्स भी हैं जिसमें interest rate, जिसको उर्दू में सूद कहा जाता है, हराम कंसिडर किया जाता है। अब समझते हैं कि interest rate काम किस तरह से करता है और किस तरह interest rate का बढ़ जाना या कम हो जाना मार्केट्स पे असरअंदाज होता है। सबसे पहले तो आप ये समझ लें कि interest rate बढ़ाता कौन है, कम कौन करता है। तो interest rate किसी भी मुल्क का सेंट्रल बैंक जो है कंट्रोल करता है। अगर मैं पाकिस्तान की बात करूं तो पाकिस्तान में State Bank of Pakistan interest rate बढ़ाएगा या कम करेगा। और इसी तरह अगर अमेरिका की बात की जाए तो अमेरिका के सेंट्रल बैंक को फेड कहा जाता है, जो कि फेडरल रिजर्व है, और फेडरल रिजर्व बेसिकली डिसाइड करता है कि interest rate बढ़ाया जाएगा या कम किया जाएगा। इसके साथ ही आपको बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है एफ ओ एम सी का, वो भी पता होना चाहिए। एफ ओ एम सी बेसिकली बोलते हैं फेडरल ओपन मार्केट कमेटी को। एफ ओ एम सी जितने भी इंपॉर्टेंट इकोनॉमिक डाटा हैं उन्हें सर्वे करती है और देखती है कि क्या interest rate का बढ़ना बेहतर इकोनॉमी के लिए या नहीं। इसी तरह अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ रही है या कम हो रही है और उसका आने वाले वक्त में इकोनॉमी पे क्या असर हो सकता है, ये सारा काम करती है एफ ओ एम सी। और फिर आगे अनाउंसमेंट कौन करता है कि interest rate बढ़ेंगे कम होंगे, ये सारी अनाउंसमेंट्स करता है फेड का चेयरमैन, जो कि करंटली जेरोम पावल है। आगे बढ़ने से पहले एक और बात बता दूं कि हमारी जो नज़र है वो सिर्फ यूएस के डाटा पे क्यों होती है, बाकी किसी कंट्री के डाटा पे क्यों नहीं होती। तो इसका सिंपल सा रीज़न है, जो यूएस है वो सुपर पावर है और सुपर पावर होने के साथ साथ उसकी इकोनॉमी भी बहुत सुपर स्ट्रॉन्ग है और इसी वजह से सारे जितने इन्वेस्टर्स हैं या ट्रेडर्स हैं वो बिलीव करते हैं यूएस की इकोनॉमी में। और ग्लोबल रिजर्व करेंसी भी यूएस डॉलर है जो कि फेड प्रिंट करता है और इसी वजह से जब interest rate बढ़ता है या कम होता है तो जो ग्लोबल इकोनॉमी है वो सफ़र करती है इन जनरल। अब मैं आपको वर्किंग का तरीका बताता हूँ कि interest rate का बढ़ना, कम होना मार्केट्स पे किस तरह असरअंदाज होता है। सबसे पहले तो आप ये समझें कि interest rate बढ़ाया क्यों जाता है। तो interest rate बढ़ाने का सिंपल एक रीज़न है और वो है इन्फ्लेशन को कंट्रोल करना। अब इन्फ्लेशन क्या है? तो इन्फ्लेशन सिंपली बोलते हैं महंगाई को, यानी जब आप कोई चीज़ बाय कर रहे होते हैं और उसकी कीमत में रोज़ बरोज़ इजाफा हो रहा हो तो हम कहेंगे कि उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट में इन्फ्लेशन बढ़ रही है। इसी तरह जब कंट्रीज प्रिंट करती है मनी को तो होता क्या है कि मार्केट में मनी की अमाउंट बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। इसको मैं आपको एक एग्जांपल से समझाता हूँ। फ़र्ज़ करें आप पाकिस्तान में रह रहे हैं और पाकिस्तान में जो इस वक्त करंट मनी है सर्कुलेशन में वो सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ है और जो मार्केट है उसमें जो टोमेटो है वो सिर्फ वन के जी अवेलेबल है, जो कि टेन रुपीज़ पर टोमेटो के हिसाब से हैं। अब आप जाते हैं अगर और टेन रुपीज़ है आपके पास, आप बाय कर लेंगे वन के जी ऑफ टोमेटो। लेकिन अब वन मंथ बाद जो कंट्री है पाकिस्तान वो वन थाउजेंड रुपीज़ प्रिंट कर देती है। अब मार्केट में क्या हुआ कि पहले सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ थे, अब टेन एक्स मोर मनी इंजेक्ट कर दी गई है। लेकिन अगर मैं प्रोडक्ट साइड से बात करूं तो जो आपका टोमेटो है वो तो वन के जी ही है, तो इस वजह से जो टोमेटो टेन रुपीज़ का था अब वो टेन रुपीज़ का नहीं हुआ, बल्कि इन्फ्लेशन की वजह से वो टेन एक्स ज़्यादा महंगा हो गया है। इसका मतलब है कि जो चीज़ पहले दस रुपये की थी अब वो सौ रुपये की मिलेगी। क्यों? क्योंकि मार्केट में बहुत मनी इंजेक्ट कर दी गई, जिसकी वजह से मनी की वैल्यू डेप्रिशिएट हो गई और इस वजह से इन्फ्लेशन बढ़ गई। अब हम जाते हैं यूएस की तरफ। जिस तरह मैंने अभी आपको एग्जांपल से समझाया है, आप इसी को यूएस कंसिडर करें। अब यूएस में क्या होता है कि जो फेडरल रिजर्व है वो करेंसी प्रिंट करता है। अब उसका डॉलर प्रिंट करने की वजह से होता क्या है कि मार्केट में जो प्रोडक्ट्स हैं उनकी तो अमाउंट नहीं बढ़ती, लेकिन जो मनी है उसकी वैल्यू कम हो जाती है और उसकी वैल्यू कम होने की वजह से इन्फ्लेशन बढ़ जाती है और इन्फ्लेशन बढ़ने की वजह से जो इकोनॉमी है वो सफ़र करती है। और इकोनॉमी इसीलिए सफ़र करती है क्योंकि बहुत ज़्यादा इन्फ्लेशन से, बहुत ज़्यादा महंगाई से लोगों की जो परचेजिंग पावर है वो बहुत कम हो जाती है और ये सब कुछ इकोनॉमी के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता। अब आप समझें कि जो फेड है उसने बहुत मनी प्रिंट कर दी है और बहुत मनी प्रिंट करने की वजह से जो इन्फ्लेशन है वो काफ़ी बढ़ गई है। अब होगा क्या कि इन्फ्लेशन को कंट्रोल भी करना है, वरना इन्फ्लेशन इतनी ज़्यादा हो जाएगी कि जो लोग हैं वो कुछ बाई नहीं कर सकेंगे, क्योंकि आपकी जो मनी है वो बहुत ज़्यादा डी वैल्यू हो जाएगी। तो मनी की वैल्यू को दोबारा रिस्टोर करने के लिए जो सेंट्रल बैंक होता है, यानी इस केस में फेड है, वो interest rate hike करेगा। अब interest rate hike करने से होगा क्या कि जो मनी है उसको मार्केट से फेच कर लिया जाएगा, सक कर लिया जाएगा। और इसका रीज़न सिंपल सा है कि जहाँ पे जो डिपॉजिटर है, जो लेंडर है, उसको थ्री परसेंट इंटरेस्ट मिल रहा था, अब वहीं पे लेट सपोज उसको फाइव परसेंट इंटरेस्ट मिल रहा है, तो भला वो क्यों मार्केट्स में जाके अपनी मनी को रिस्की क्रिप्टो में, रिस्की स्टॉक्स में या फॉरेक्स में ट्रेड करे, जबकि उसको हायर रिटर्न्स मिल रहे हैं सेफ रिटर्न्स मिल रहे हैं बैंक में। तो इसी रीज़न की वजह से जब भी interest rate hike होते हैं तो आपको मार्केट्स डिक्लाइन करते हुए नजर आएंगी, क्रैश करते हुए नजर आएंगी, क्योंकि रीज़न सिंपल है, जितने भी इन्वेस्टर्स हैं, जो रिटेल इन्वेस्टर्स हैं स्पेशली, वो अपनी मनी को वहाँ से निकालेंगे और बैंक्स में जाके डिपॉजिट करेंगे ताकि जो उनकी मनी है उनसे उनको हायर रिटर्न्स मिल सके और सेफर रिटर्न्स मिल सके। क्योंकि मार्केट में जहां आपको हायर रिटर्न्स मिल सकते हैं वहीं पे आपको हाई रिस्क भी जो है बेयर करना पड़ता है। अब आपको समझ आ गई है कि interest rate बढ़ाया क्यों जाता है, उसके बढ़ने से मार्केट पे इफेक्ट क्या होता है। इसी तरह जब इन्फ्लेशन कम हो रही होती है तो लोगों की आसानी के लिए, ताकि जो इकोनॉमी है उसको दोबारा से रिवाइव किया जा सके, interest rate को कम किया जाता है। अब interest rate कम करने से होता क्या है कि जो लेंडर्स हैं उनको कम परसेंटेज मिल रही है अपनी अमाउंट पे, तो वो अपनी स्पेसिफिक अमाउंट बैंक से निकाल के मार्केट्स में जाके डिपॉजिट करते हैं और इस वजह से वो मार्केट्स पंप करती हैं। तो समरी बहुत सिंपल सी है कि interest rate को बढ़ाया क्यों जाता है। रीज़न सिंपल है कि इन्फ्लेशन बढ़ रही होती है, मनी की वैल्यू को रिस्टोर करने के लिए interest rate बढ़ाए जाते हैं। और उसका इफेक्ट क्या होता है कि जो मार्केट्स हैं वो क्रैश करती हैं, क्योंकि मनी मार्केट से निकल के बैंक्स में जाती है जहां पे लेंडर्स को सेफ हायर रिटर्न्स मिलते हैं। इसी तरह interest rate कम क्यों किए जाते हैं, उसका रीज़न भी सिंपल है, ताकि जो इकोनॉमी है उसको रिवाइव किया जा सके, जो लोग हैं उनके लिए आसानी की जा सके और मार्केट में मनी इंजेक्ट की जा सके। इसी वजह से जब interest rate कम किए जाते हैं तो जो लेंडर्स हैं उनको सेफ रिटर्न्स तो मिल रहे होते हैं, लेकिन हाई रिटर्न्स नहीं मिल रहे होते। और हाई रिटर्न्स के लिए जो लेंडर्स हैं वो जाते हैं फिर मार्केट्स की तरफ, और जिस वजह से आपकी मार्केट्स पंप होती हैं। ये सब तो आपको समझ आ गई है, लेकिन interest rate बढ़ाए कब जाते हैं, कम कब किए जाते हैं, ये आपको कैसे पता चलेगा? इसके लिए सिंपली दो वेबसाइट्स हैं जिनको मैं आपको रिकमेंड करूंगा। एक तो FOREX FACTORY है और दूसरी हमारे पास INVESTING.COM है। आपने इन पे जाना है और इन पे प्रॉपर इकोनॉमिक डाटा आ रहा होता है कि कौन सा डाटा कब रिलीज होना है, जो प्रीवियस रिजल्ट्स थे वो क्या थे, जो फोरकास्ट है वो क्या होगी, और अब जो एक्चुअल आना है वो उस स्पेसिफिक टाइम पीरियड पे आपको बता देगा। और अब आपको समझ आ गई है कि अगर तो interest rate higher than expected आ जाता है तो इसका मतलब है कि जो मार्केट्स हैं वो क्रैश करेंगी, क्योंकि मनी मार्केट से निकल के जाएगी बैंक्स में। और इसी तरह अगर interest rate कम कर दिए जाते हैं तो मनी बैंक से निकलेगी, क्योंकि वहाँ पे कम रिटर्न्स मिल रहे होंगे जो लेंडर्स हैं उनको, और वो आएगी मार्केट्स में, और इस वजह से मार्केट्स करेंगी पंप। लास्टली आपको पता होना चाहिए कि जो FOMC है उसकी हर साल 8 मीटिंग्स होती हैं, जहां पे इंपॉर्टेंट इकोनॉमिक डाटा को देखा जाता है और फिर उस हिसाब से डिसीजंस लिए जाते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। अब आप जाएं, जाके देखिए FOREX FACTORY पे, INVESTING.COM पे कि interest rate ज़्यादा कब आए थे, कम कब आए थे और उनका इफेक्ट मार्केट पे क्या हुआ था, क्या मार्केट्स ने पॉजिटिवली बिहेव किया था या मार्केट्स ने नेगेटिव बिहेव किया था। हो सकता है कि शॉर्टर टाइम पीरियड में मार्केट में आपको वॉलेटिलिटी देखने को मिले, यानी अगर interest rate पॉजिटिव आ गए हैं मार्केट्स के लिए तो फिर भी आपको मार्केट में थोड़ी करेक्शन देखने को मिल सकती है, छोटा डंप देखने को मिल सकता है। और रीज़न सिंपल है कि जब डाटा पॉजिटिव आएगा तो सब बुलिश हो जाएंगे। बुलिश होने की वजह से फ्यूचर्स में लॉन्ग पोजीशन बिल्डअप करेंगे, जिस वजह से उनकी लिक्विडेशन लेवल्स नीचे की तरफ जमा हो जाएंगे और मार्केट उनको जल्दी से विक मार के ग्रैब कर सकती है और फिर अपना जो अप ट्रेंड है वो कंटिन्यू कर सकती है। आज की वीडियो में बस इतना ही। अब आपको समझ आ चुकी है कि interest rate होता क्या है, उसके बढ़ने से या कम होने से मार्केट पे क्या इफेक्ट पड़ता है, उसको बढ़ाता या कम कौन करता है, फेड और FOMC किस तरह वर्क करते हैं। अब आप जाएं और FOREX FACTORY या INVESTING.COM, जिसका भी इंटरफेस आपको अच्छा लगे, जाके देखें कि जब interest rate बढ़े थे या कम हुए थे, मार्केट्स ने किस तरह बिहेव किया था। ये सब आप खुद जाके एक्सपीरियंस करें ताकि जो आपकी नॉलेज है वो इंक्रीज हो, आपका एक्सपीरियंस बढ़े। क्योंकि मेरा तो यही मानना है कि knowledge is not power until executed.